विद्यार्थी के जीवत में कब-कब उन्होंने जैसे कसे शिक्षा प्राथ की, कहां कहां प्राथ की, ये इसमें बताया है और वो स्वतन्थिता सेनानी बनने के साथ साथ एक फुशर पत्र पारवी थे, और उन्होंने कौन-कौन से पत्र पारवीता में कौन-कौन से पत्र लिखे, और कौन से पत्र उन्हों के जादा विख्यात हुए, ये सब इसमें बताया रहा है गणेशंकर विद्यार्थी एक सच्चे देश्वंग थे सामाजी कूरायों के निराकरण के लिए सधेर कटिवर रहते थे उन्होंने धर्मान बंदा कभी स्विकार नहीं की इस संदर में उनका वेतित में कुछ-कुछ संदर कभी जेसा है अंतरगेवर इतना था कि कभीर के चिंतन का शोर जहांबूर ब्रह्म था वहीं विद्यार्थी के चिंतन का भूर था रास्ट कभीर जी के चिंतन का विशे क्या था ब्रह्म ब्रह्म के विशे में वो लिंगते थे पढ़ते थे और विद्यारती जी के जिन्दन का मिशेग्या था रास्ट को सब रास्ट के बारे में लिखते थे रास्ट के बारे में लिखते थे रास्ट के बारे में लिखते थे रास्ट के बारे में सब बताते है तो हमारे राष्ट का निर्मान होगा, चाहिन हिंदू और मुस्की मोसी की साहियों सभी को साथ हमें आना पड़ेगा, मिल जूलकर हमें देश के लिए कांग करना पड़ेगा, ऐसा हो मानते थे 26 अक्रुबर 1880 इस्वी कार्वी वैंपून्य दिन था, जब इलाबाद के अतर्शुरिया मुझले में इस महानुविपूति का जन्हु हुआ था गणे शंकतर के पिता स्वी जे नारायन स्रीवास्तव, पतेपुर्जिले के पूत गाम के मुल निवासी थे वे गवालियार के अध्यापक्ते गणे शंकतर की पारमिक शिक्षा गवालियार के मुंगावली नामक स्थान से भी प्रारमिक यही उन्होंने कानको रिष्थित क्राइश्च चर्च पोलेज में एंट्रेजिस की परिक्षा उतिन की उच्छ सिक्षा के लिए उन्होंने इलाबाद के काईस्त पाट शाला कोलेज में प्रवेस दिया, किन्तु अर्था भाव याने पैसे की तमी, अर्था भाव के कारण उन्होंने 7-8 महिने बाद की कोलेज छोड़ना पड़ा, उनका दिवार इलाबाद के मुझी, जयाल की पोत्री, चंदर प्रकास देवी के साथ हुआ था, उलेज तो छुट गया, किन्तु इसी सार उनका प्रवेस पत्रकारिता के क्षेत्र में हो गया, उलेज छुटने के बाद उन्होंने पत्रकारिता जोइन कर लिए, उन्होंने कर्म योगी पत्र के लिए लेगूर इपनिया लिपकर अपने पत्रकार जीवन की सुलुवार थी, उन्होंने के जीवन की सुलुवार कोंचे पत्र से हुई थी, कर्म योगी से, इन्ही दिनोंवे सरसुती के प्रख्या संपादर, पंडि, महावीर, प्रसार, वेदी के संपर्क में आये, और उन्हों के पारियों में हाथ बढ़ाने लगे, दिवेदी से उन्हें बहुत मान देते थे, कान्पूर में अपने मित्र श्रीम नारायन मिष्व और नारायन प्रसाद, धरूला के सायोग से उन्होंने 9 नवंबर 1913 से साथता ही पत्र प्रताप का प्रकाशन प्रारंकिया 9 नवंबर 1913 यही पत्र उनके बहुत हुपी वक्टितित की अभिवक्तिी का आधार बना, इस पत्र को उनोंने अपने कून पसीने से सीचाने, मतलब बहुत मेहनत करना, उन्होंने इस पत्र के लिए बहुत मेहनत कीुती, उन्होंने इसे अंग्रेजी सरकार के द़मन, अNEय और शोशन के विरू एक कारगर हतियार के रूप में प्रयूट किया। इस समय ऐसा भी आया जब मुंका यह पातर सुदंग्रता संग्राम का पल्याई बन गया। अंग्रेजी सकार बार बार इसे बंद करने के धंपी देती रहनी किम्तु अपनी द्रण इच्छा शक्ती, कहरी, सूच, भूच, मिर्मिक्ता, विलक्षनता, प्रतिभा और इस्पक्षता के बल पर गणेश अंकर वित्यार्धी ने अपने जीवन काल में प्रताग के अपनी लोग्तेता के बल पर साताइक से देनिक हो गया, साताइक हा मतलब हो तर साथ दिमों से इसका प्रकाशन होना, परन्तु इसका प्रखाप इतना हुआ कि वो देनिक हो गया, देनिद्याने रोज प्रकाशिक होने लगा, अनेक पत्रों ने इसे अपना आदर्ष बनाय पत्रकार और संभातक ही नहीं थे वे स्वतंकृता संग्राम के करमट तथा चूज्षारों से नानी भी थे वे अधिल भार्टे कॉंग्रेस की कतिविदियों में सक्रिये योगान देते थे जब कॉंग्रेस का सवीन अवेक्या आंदोलंग चला तो उने सहीं प्राण का प्रथम डिडेक्टर मनोमित किया गया उन पर राज़्ट्रों का अरोग लगया और गिर्पतार कर जेल में डाल दिया गया इस प्रकार 1921 से 1931 तक वे पांच बार जेल में चले ले अपने प्राणों पर हस्ते हस्ते खेल जाने वाले प्रांतिकारी के पति गड़े शंकर की त्यार्थी देमन में बड़ा स्नेन और समान था उन्होंने सदेव संकर्ट की धड़े में उनकी सहाइता की तथा मार्वदर्शन दिया प्रांतिकारी पतार के कार्याद है के एक कपरे अपनी शरण इस्तली बनाते थे सरदार भगर सिंग कर लापोर में जब विवा करने के लिए उनकी दाती का दबा बड़ा तो वे मार्वदर्शन के लिए गड़े शंकर विद्यार्थी जी के पास कानकूर आए उन्होंने सरदार भगर सिंग को परामर्श देती में लिए कहां निमक देगो स्वदंतता के लिए काम करना एक परवाने की तरह होता है जो श्रमा को प्यार करता है उनक श्रमा की लप्टों में जलकर मर जाता है श्रमा का मतलब होती है लोग भगर सिंग उनके संभूख नतमस्तफ हो गए विद्यार्थी जी ने मेंफुरी सडियंद्र के अभ्यूक्तों के बचाव के लिए भी बहुत प्रेत्म किया 1927 में जब कापोरी सडियंद्र के अभ्यूक्तों के साथ कारागार में दुफ्य भार किया गया और वे अन्शन करने प्रबादी हो गये तो विद्यार्थी जी ने ततकाले में होम मेंबर को अनेक चिछ्या लिखी औरतार भजे गणेश अंकर ने प्रांतिकारी ठापो रोशन सिंग की विद्वा की पुतरी के विवा में अडंगा डालने वाले दरोगा को भूख डाटा पटकारा अंकते उसी दरोगा में उस विवा का पुरा प्रबन्त पिया गणेश अंकर के द्यार के ऐसे शिक्षा चाहते थे जिसे पाकर भाड़के इंवर्त नीर्भर नीर्भी और रास्ट्री के सच्चे सेवत्पन सके किसानों और मज़्दूरों को जमीदारों और अफसर साही के अन्यायों और शोषन से मुक्त कराने के लिए निरंतर संगर् पास्ट्रम की स्थापना की जिसके मादल से उन्होंने ग्राम सुधार के अने कारी क्रम आयोजित किये बाद में उनकी ग्राम सुधार योजना की परिदी में 200 गाउँ आ गए विद्यार्थी जी सांप्रदाइक्ता के बल फ्रेवल विरोधी थे, ये कैसी विडंबना है कि जो वेक्ति जीवन भर सांप्रदाइक्ता के विशेली भावना के बुरू जूचता रहा अंत थे, वे उसी का शिकार हुआ हमेंसे विद्यारती जीम क्या करते हें सांप्रदायिकता का अंत करना चाहते हैं सबी को करते हैं कि यह भावना मंहें नहीं रहां चाहिए परीजम करना चाहिए परद्धुमी निप्रदायिकता का przy條ora हुए है चोईस मार्च 1931 की बात है कानपुर में अचानक नितों उसले दंगा भड़क था लोग एक दूसरे के खून के क्या से हो उठे मारकाट और अगनिकाट के खबरे आने नगी विद्यार की जिस्कति में मुद दर्सक बंतर बैठे नहीं रह सकते थे हैं वेगिकल करनी में अंतर ने था गड़े शंकर विद्यार्थी जैसे लोग विल्ले होते हैं ऐसे लोगों के लिए किसी राष्ट को हजारों परस्तर प्रतिक्षा करनी होगे यानि उन्होंने देर से वागे लिए अपना सर्वस्वर वलिदान कर दिया अब सब्दार्थ कटी बद हैने पूरी तरह तैयार रहना वीबूति महान वेक्ति अभाव कमी अभी वेक्ति प्रगट करना अपने विचार विलक्षन अनोखी सप्रिये प्रियाशी परामर्श सलाम विरले बहुत कम संख्यमे सबेर हमेशा सोध साधन प्रयोग प्रयोग की गई नीर्विक बिना दर्गे संखाज याने टक्का लेना शमा याने लोग बहु रुकी कई दिशावों में प्राश्न देगो गणेशंकर विद्यार्थी का जन का गोर पहाम वाधा गणेशंकर विद्यार्थी का जन यह पार्ट इसके जीवन पर आधा नित है गणेशंकर विद्यार्थी के जीवन पर आधा नित है सेकेंड प्राश्न है विद्यार्थी जी के जितन का गूल क्या था रास्ट निर्मान विद्यार्थी जी हम सब इस प्रकार बिछोंकर चले गए 24 मार्च 1921 की बात है कानपूर में अचानक हिंदू, मुस्लिम, दंगा भड़क था लोग एक दूसरे के कोन के प्यासे होग है विद्यार्थी जी इस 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 दिन में मुद तर्शक बंतर बेखे नहीं रहे, वे लोगों के तोस समझाने, वे बचाने, निकल पड़े, वे स्वेम को बचा नहीं पाए और दंगे का शिकार होगी अगला प्रशन है विद्यार्थी जीते प्रहुख पत्र का नाम क्या है? क्या है प्रहुख पत्र का नाम? प्रतार्थ अब हैं बहु विकल किये विद्यार्थी जीते जीवन का मूल क्या था? राष्ट विद्यार्थी जीते पत्र का जीवन की सुरुवात किस पत्र से हुई? किस पत्र से हुई थी? कर्म योगी ग्राम सुधार योजिना की परिदी में कितने गावाए? दो सो अब अगला प्रश्ण है गडेश अंकर विद्यार्थी जी का जन कगोर कहां वहा था? गडेश अंकर विद्यार्थी जी का जन इलावात के अतरस्विया मंगोले में 26 अक्टूबर 1890 इस्विय में हुआ था और हैल गोर्ड़ी में कलम से आपको ये भी नौर्टूर्थ में करने हैं गडेश अंकर विद्यार्थी एक मुशन पत्रकार थे इस फस्ट कीजिए विद्यार्थी जी की द्रण, शक्ति, कहरी सूज-कूज, नीर्भिक्ता, विलक्षन प्रतिभा, एक मुशन विलक्षन प्रतिभा के कारण विद्यार्थी एक मुशन पत्रकार थे विद्यार्थी जी ने अपने पत्र प्रतार के लिए क्या कारी गिये विद्यार्थी जी ने अपने प्रतार के लिए नेक कारी गिये जिसे विद्यार्थी जी ने इस पत्र को अपने पून पसीने से सीचा था तथा इसे अंग्रेजी सरकार के दमन, अन्याय, शोशन के विरूट एक कारगर खतियार के रूप में ठयुक्त किया था अगला है सरदार भगत सिंग विद्यार्थी जी के पास क्यों आये थे? क्यों आये थे? क्यों कि उनकी दादी जी उन पर क्या करे थे? विवा का दवाब डाल रहे थे, इसलिए वो गणेशंकर विद्यार्थी जी के पास आये थे अगला है निक्ति स्थानों की पूर्ति कीजिए गड़ेशंकर विद्यार्थी जी ने धर्मान दता धर्मान दता पली सुकार नहीं ही गुर्भोने कार्ण योगी पात्री दिये ले वो टिपणियां टिपणियां लिखी थी गए सुदंतिता संग्राम के कार्माट तथा जुझान जुझान सेनानी ही थे तुमकी ग्राम सुधार योजिनां की परिदी में इतने लावाते हैं दो सो गड़े शंगर विद्याती जैसे लोग विल्ले विल्ले भी होते हैं लेसन मैंने करवा दिया बच्चों कलंग से आप अपने आप से करना और हल मैंने आपको बता दिया अ, प्यूहियर नाव। तुमक बतारैने zijn और महंस्त। मिल्ले खाफर योवनाग तामानी जैसे लावे उसे प्याज़ें हैं अ Pasानते अक्षार लावें